अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मंज़र पस मंज़र में आउं आहियां तव्हांजो मेज़बान Faheem Babar. नाज़रीन, अॼोके प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं तालीम जी। ख़ासि तौर ते ॾिठो इहो वियो आहे त ॿ हज़ार ॿावीह में जेका बरसाती ॿोॾ आई, जेको सैलाब आयो, उन खां पोइ न सिर्फ़ सिंध पर चइनी सूबनि जी जेका तालीमी निज़ाम आहे तमामु घणो मुतासिर थियो। हिकु अंदाज़े मूजिबि जेका रिपोर्ट आई आहे मुख़्तलिफ़ इदारनि पारां, उन्हनि उन मुताबिक़ पंजवीह हज़ार नौ सौ टियानवे स्कूल जेको आहे उन ॿोॾ में तबाह थिया, जंहिंजे नती नतीजे में पंजटीह लख ॿार जेके आहिनि उन्हनि जी तालीम मुतासिर थी। हीअ जेके अंग अखर आहिनि इहे तमामु घणो छिड़काईंदड़ आहिनि, छो जो ॿ हज़ार ॿावीह जी ॿोॾ जेका आई उन खां पोइ केतिरी लॾपलाण थी, माण्हू जेको आहे माइग्रेट करे हिकिड़े हंधां ॿिए हंधि विया, माण्हुनि जा घर तबाह थिया, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह थियो ऐं उन सां गॾोगॾु जेके स्कूल हुआ उन्हनि जूं बिल्डिंग्स बि तबाह थी वियूं। उन खां पोइ जॾहिं स्कूल ॿोॾ जो खां पोइ जेको मरहलो शुरू थियो, माण्हू वापसि पंहिंजनि पंहिंजनि घरनि ॾांहुं विया त बहाली जो कमु शुरू कयो वियो। हुकूमत पारां ऐं ख़ासि तौर ते जेको कुझु जेके एन जी ओ सेक्टर ऐं कुझु जेके डोनर एजेंसियूं आहिनि उन्हनि पारां जेको आहे इहे स्कूल ॿीहर जेको आहे बहाल करण जे लाइ एक्टिव रोल अदा कयो वियो। हिन वक़्तु अगरि ॻाल्हि कयूं त ॿ साल गुज़री विया आहिनि, ॿ हज़ार ॿावीह ॿ हज़ार चोवीह पियो हले, हिन वक़्तु कहिड़ी सूरत हाल आहे ऐं उहे ॿार जेके आहिनि जेके आउट ऑफ़ स्कूल हुआ उन्हनि जी कंडीशन छा आहे, उहे कहिड़ी रीत तालीम पराए रहिया आहिनि, या वरी गवर्नमेंट जेको आहे जंहिंजी ज़िम्मेवारी आहे त ही स्कूल ही तालीम ऐं ॿारनि खे जेको तालीमी निज़ाम सही नमूने सां फराहम करणु उहो कहिड़े हंधि ऐं कहिड़े तरीक़े सां उन्हनि खे उहे सहूलियतूं प्रोवाइड करे पियो। गॾोगॾु इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त जेके यूनिसेफ समेत मुख़्तलिफ़ जेके समाजी तंज़ीमूं आहिनि उहे हिन प्रोजेक्ट जे थ्रू या वरी मुख़्तलिफ़ जेके जेके माण्हुनि खे सहूलियतूं ॾियनि था उहे कमु कनि था ऐं तालीम जो निज़ाम जेको आहे बहितर बणाइण में उन्हनि जो बि तमामु घणो अहम किरदार नज़र अचे थो। असांखे जॉइन कयो आहे अमजद बलोच साहिब, समाजी अॻवान आहिनि ऐं एस पी ओ जा रीजनल हेड आहिनि। उन सां गॾु उज़मा खंभो साहिबा असां असां गॾु आहिनि, डी ओ आहिनि लिटरेसी डिपार्टमेंट में, तालीम सां ऐं तालीम खाते सां संदन वास्तो आहे। तव्हां ॿिन्हिनि महिमाननि जी वॾी वॾी महिरबानी। अमजद साहब, आपसे शुरू करेंगे, किस तरह से देखते तमाम बड़ा उस वक्त ये सानिया था एक के जो डिज़ास्टर आया, हमने 2010 में जब देखा वो ख़तरनाक डिज़ास्टर था एक किस्म का, सिंध में सैलाब आया, लोग मुतासिर हुए, तालीम तबाह हुई, लेकिन कुछ बहाली हो गई थी। लेकिन जब 2022 में सैलाब आया तो न न सिर्फ लोगों के घर तबाह हुए, लोगों ने माइग्रेशन की, स्कूल तबाह हो गए, काफ़ी स्कूल तबाह हुए। एक तो लोग माइग्रेट करके जब एक इलाके से दूसरी इलाकों की तरफ गए, बच्चों की तालीम वहाँ ख़राब हुई, उनकी एडमिशन, उनको स्कूल नहीं मिले। और उसके बाद कुछ एन जी ओज़ की तरफ से टेंट सिटी कायम किए गए, टेंट स्कूल कायम किए गए, उन कैंप्स में भी उनको पढ़ाई पढ़ाने का जो है का बंदोबस्त किया गया। इस वक्त अगर हम बात करें करंट सूरत हाल में, तो इस वक्त तालीमी निज़ाम कहाँ है, तालीम की सिचुएशन को आप किस तरह से देखते हैं?
बहुत शुक्रिया फ़हीम साहब और मैं सिंध टीवी को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एक ऐसे इशू को हाईलाइट करने की कोशिश की जो तालीम से वाबस्ता है और तालीम ही वो वाहिद रास्ता है जिससे हम अपने सिंध को, अपने मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं। जहाँ तक सैलाब की सूरत हाल के नतीजे में तालीम का मुतासर होने की बात है तो जो आपने फ़िगर्स सर शेयर किए वो कमोबेश ऐसे ही हैं। लेकिन आपको मैं ये बताऊं कि जितना भी स्कूल मुतासर हुए हैं पूरे पाकिस्तान में चारों सूबों में, लेकिन सिक्सटी परसेंट जो स्कूल तबाह हुए हैं वो सिंध में हुए हैं।
सिंध में हुए
सिंध में हुए हैं। और यानी अगर कोई बीस हज़ार के करीब सिंध में स्कूल मुतासर हुए हैं तो सात हज़ार के
बड़ा फिगर है, पच्चीस हज़ार अगर टोटल फिगर छब्बीस हज़ार बनती है तो उसमें अगर बीस हज़ार स्कूल यहाँ तो बड़ा फिगर है।
बड़ा, बड़ा फिगर है और बीस हज़ार इधर मुतासर हुए हैं और सात हज़ार के करीब बलूचिस्तान में, यानी ये दो सूबे सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। और उसके बाद कोई दो हज़ार बाईस सौ के करीब सराइकी बेल्ट में स्कूल मुतासर हुए हैं और पंद्रह सौ के करीब के पी के में स्कूल मुतासर हुए हैं। ओवरऑल हम, हम देखें तो कोई पैंतीस लाख बच्चे स्कूल की सहूलत से महरूम रहे उस ख़ास अरसे में। तो इसको इसकी ये क्योंकि एक अहम बात है और स्कूल लो, लोग जो है ना इसको अहम मामला समझती है। तरक्की याफ्ता कौमें ता, तालीम को, स्कूलों को बहुत अहम समझते हैं, चाहे कुछ हो जाए। इवन जब जापान पे एटम बम गिरे तो उन्होंने भी नेक्स्ट डे अपनी यूनिवर्सिटियाँ ओपन कर दी थी कि क्योंकि तालीम बहुत अहम है। तो उस इस चीज़ को, इसकी अहमियत को देखते हुए सिंध गवर्नमेंट ने भी रिस्पॉन्स किया और सिंध गवर्नमेंट की एक खूबी है कि ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे बिलीव रखती है और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे जब बंदा बिलीव रखता है तो कम वसाइल में ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें आवाम तक पहुंचाना आसान हो जाता है। तो जब टेंट सिटीज़ कायम किए गए तो उसमें समाजी इदारों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। जब टेम्परेरी लर्निंग सेंटर्स बनाए गए, टी एल सीज़ बनाए गए, तो उसमें भी समाजी इदारों ने बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। ख़ास तौर पे यूनिसेफ का एक कलीदी किरदार रहा है। यूनिसेफ के हम क्योंकि पार्टनर है एस पी ओ, तो यूनिसेफ और एस पी ओ ने मिल के बेशुमार यानी पाँच सौ दस टेम्परेरी लर्निंग सेंटर तो हमने खुद कायम किए। इसी तरह बाकी पार्टनर्स ने भी अलग से कायम किए। सेम इसी तरह जो स्कूल पार्शली डैमेज हुए, फुली डैमेज हुए, उनकी बहाली के लिए भी सिंध गवर्नमेंट को सपोर्ट किया। लेकिन ताहाल बहुत काम होने वाला है और ज़रूरत है इसकी कि वो जो स्कूल क्योंकि बड़ी तादाद में मुतासर हुए हैं, कोई थोड़ा फिगर नहीं है, बहुत बड़ा फिगर है।
ज़रूरत है इस वक्त
अगर आप बीस हज़ार से ज़्यादा स्कूल मुतासर हुए हैं तो ये छोटा फिगर नहीं है। तो ये सिंध गवर्नमेंट पे भी बहुत बड़ा बर्डन है। और जैसे क्लाइमेट जस्टिस की बात हो रही है, क्लाइमेट जस्टिस बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का एक स्लोगन है, तो आ, उस क्लाइमेट जस्टिस में एक एजुकेशन का एक अहम रोल है। आपको मैं एक बताऊं कि ये स्कूल तो मुतासर हुए, इसके साथ साथ सात हज़ार स्कूल ऐसे थे जहां ये आईडीपीज रह रहे थे।
ठीक है, वो आके जो सही।
यानी वो उसके अलावा थे। उन सात हज़ार स्कूलों में भी तालीम नहीं चल रही थी क्योंकि वो लोग आके बैठ गए अपने जानवरों के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ और ज़ाहिर है वो इमरजेंसी थी और लोगों की प्रोटेक्शन, लोगों की सेफ्टी, लोगों का शेल्टर हुकूमत के लिए भी अहम था, आम लोगों के लिए भी अहम था, लेकिन तालीम वहाँ पे भी सफ़र कर रही थी।
जो बच्चे थे उसमें भी लोग आके बैठ गए। हम्म। अहम था।
ये सिर्फ इन बीस हज़ार के स्कूलों की बात नहीं है, बल्कि मेरा जो ज़ाती अंदाज़ा है तीस हज़ार से ज़्यादा स्कूलों में तालीम मुतासर हो रही थी सिंध में।
मुतासर हमने देखा था उस उस वक्त गवर्नमेंट ने एकदम एक ऐलान किया था कि फौरी तौर पर ये स्कूल खाली किए जाएँ, जिस पर हेजिटेशन भी हुई, लोगों ने एहतजाज भी किया था। उसमें आप बताएं किस तरह से देखती हैं सारी सूरत सूरत हाल को। अमजद साहब ने एक फ़िगर बताया कि भाई बहुत सारे स्कूल बीस हज़ार से ज़्यादा स्कूल मुतासर। इस वक्त गवर्नमेंट की हम बात करें तो गवर्नमेंट का क्या रोल है और इस वक्त आप किस तरह से सारी सूरत हाल को देख रही हैं?
जी, thank you Faheem साहब। मैं अमजद साहब की बात से बिल्कुल अग्री करती हूँ। एक्चुअली सिंध में जो सैलाब की सूरत हाल के बाद स्कूल वाकई ही बहुत ज़्यादा मुतासर हुए और इससे पहले जो है सैलाब से पहले 2022 से पहले जब कोविड 19 में जब स्कूलों को का बहुत बुरा हाल हो गया और उसको संभालते संभालते एकदम से ये सिचुएशन आ गई कि अब जो है सैलाब की सूरत हाल के बाद सिंध के स्कूल्स में बहुत ज़्यादा अब जो है वो काम करने की ज़रूरत पड़ गई, because इसका इंफ्रास्ट्रक्चर मुतासर हुआ। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ उसकी जो है तालीमी निज़ाम वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो गया। और जैसे इन्होंने फ़िगर यहाँ पर शेयर किया कि सात हज़ार स्कूल जो थे वो जो बचे थे, जो रिलीफ कैंप्स की सूरत में जो है ना, जिसमें पढ़ाई होना थी, वो भी रिलीफ कैंप्स की मद में चले गए वो स्कूल्स। और हमारे जो 2.3 मिलियन स्टूडेंट्स थे वो अफेक्टेड हो गए, यानी उनकी एजुकेशन एजुकेशन का निज़ाम उनका बहुत ज़्यादा बुरी तरह मुतासर हुआ।
सही।
तकरीबन चालीस हज़ार तीन सौ छप्पन स्कूल्स जो थे तकरीबन, जो ये मैं फ़िगर शेयर करूँगी कि जो कि इसमें बहुत बुरी तरह मुतासर हुआ।
जी जी।
तो सिंध जी, अब ये है कि इसके बाद कोशिशें तो जारी हैं, देखिए काम रुका नहीं है वहाँ पर।
चालीस हज़ार तीन सौ छप्पन। ठीक। हम्म।
अब हमारे जैसे मिनिस्टर्स एजुकेशन हैं या सेक्रेटरी एजुकेशन हैं या दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं, इवन के एन जी ओज़ लगा लें, तो उनका तालीम के इम्प्रूवमेंट में उनका काम जो है वो बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रहा है।
हम्म। हम्म।
आप यहाँ पर देख लें कि वर्ल्ड बैंक ने जो सैलाब की सूरत हाल के बाद सिंध के तालीमी निज़ाम में उनको जो है फ़ंड की मद में जो उनको हेल्प की, तो ये भी जो है बहुत ज़्यादा मैं कहती हूँ कि अप्रिशिएटेबल है।
हम्म। ठीक है।
और इसके अलावा मैं ये कहूँगी कि ये हमारी जैसे डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा इसमें किरदार अदा किया, उन्होंने शेल्टर प्रोवाइड्स किए, इसके अलावा फूड, वाटर, हेल्थ, एजुकेशन और जो डिफरेंट डिस्प्लेस्ड पॉपुलेशन थी उनके लिए बहुत ज़्यादा अहम रोल अदा किया।
हम्म। मतलब गवर्नमेंट के साथ दीगर जो लोग हैं उन लोगों इवन देखें हम बात करते हैं जब समाजी तंजीमों की, जब एन जी ओज़ की बात करते हैं, लोगों को कभी कभी बुरा भी लगता है, लेकिन जब जो काम करते हैं लोग उनको जो है एप्रिसिएशन देनी चाहिए। जिस तरह से आप करेंगे भाई हर बंदे ने उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, तो कम्युनिटी का भी उसमें रोल था बहुत।
एग्जैक्टली, आप सही कह रहे हैं। देखिए मुल्क जो है वो एक इंसान का नहीं है, एक एनजीओ का नहीं है या एक इंस्टीट्यूट का नहीं है, एक वतन जो है जिसमें रहने वाले हैं उन सब को जो है उनकी उनका ये मतलब पार्टिसिपेशन बनती है कि they should have to work over there, यानी उनको अपनी फुल कमिटमेंट के साथ, डेडिकेशन के साथ जो है जितना वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं या जितना रोल प्ले कर सकते हैं उनको करना चाहिए।
हम्म। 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 और
तो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स का मैं कहूँगी कि एजुकेशन एजुकेशन के निज़ाम को बेहतर बनाने में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा है।
हम्म।
इवन के एन जी ओज़, जैसे मैंने पहले बताया कि एन जी ओज़ ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है और अब मज़ीद जो है उसकी बेहतरी में काम कर रही हैं।
ठीक है। अच्छा अमजद साहब, ज़ाहिर है जिस तरह से हम हमारा मुल्क वैसे ही मुआशी बहरान का शिकार है, हम वैसे ही पहले कम बहरान के शिकार थे, अब तो हम मुसलसल मुआशियात की हम बात करते हैं, हम मुसलसल अपने प्रोग्राम्स में भी डिस्कस करते हैं, हम लोग मुआशी बहरान का शिकार होते जा रहे हैं। इस वक्त जब हमारे जब जिस तरह से उज़्मा ने बताया कि चालीस हज़ार से ज़्यादा स्कूलों मुतासर हैं, उनके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। वर्ल्ड बैंक हो, यूनिसेफ हो या कोई भी बड़ा इदारा हो, जो चाहता है ज़ाहिर है वो लोग आते हैं, डोनर एजेंसीज हैं, वो आकर यहाँ पर काम करते हैं। इस वक्त किस सेक्टर में अगर एन जी ओ इसमें हम एजुकेशन के हवाले से आज बात करें, किस सेक्टर में ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है? स्कूल्स की बिल्डिंग्स के हवाले से या बच्चों को जो है स्कूल तक पहुँचाने के हवाले से किस सेक्टर में ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है?
सर बातें दोनों अहम हैं। अगर फ़र्ज़ के इंफ्रास्ट्रक्चर आपका सही है तो बच्चे सेफ़ बैठेंगे।
हम्म।
खुदा न खास्ता सैलाब की वजह से छत कमज़ोर हो चुकी है, दीवारें कमज़ोर हो चुकी हैं, नुकसान हो सकता है, तो इंसानी ज़िंदगी सबसे ज़्यादा अहम अहमियत की हामिल है, उसको उसका तहफ़्फ़ुज़ करना सबसे अहम होता है।
हम्म। हम्म। ठीक।
इवन एमरजेंसीज में भी सबसे पहले इंसानी ज़िंदगियों को बचाया जाता है, उसके बाद एजुकेशन, हेल्थ, एसेट्स, बाकी चीज़ों की बारी आती है। और जहाँ तक किस तरह का काम करना चाहिए, मेरा जो ख़्याल है ज़ाती तौर पे वो ये है कि जो भी बिल्डिंग्स नई स्कूलों की बनाई जाएँ वो क्लाइमेट रेजिलिएंट होनी चाहिए, यानी वो उनको सैलाब मुतासर ना कर सके, उनको बारिशें मुतासर ना कर सकें, उनका जो उनका उन उनको एक ख़ास किस्म के उनका एक तो रेज स्ट्रक्चर होना चाहिए ताकि सतह ज़मीन से अगर फ़र्ज़ कर पाँच फुट छः फुट बिल्डिंग हमारी ऊंची है तो वो उस वो उसको सैलाब और बारिश का पानी मुतासर नहीं कर सकेगा।
हम्म। ठीक। ठीक। हम्म।
पहली पहला जो काम है वो ये।
ठीक ठीक।
दूसरा जो अहम बात है वो ये है कि अगर फ़र्ज़ किया गवर्नमेंट कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करती है तो वो जो गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करती है नो डाउट वो भी मेहनत करते हैं, लेकिन उसका इतना लेंथी प्रोसेस है कि आप उसको एडीपी में डालते हैं, एडीपी में जाके टेंडर होते हैं, टेंडर में जाके ठेकेदार को ठेका मिलता है, ठेका जो है ना फिर वो छः जगहों से होता होता ऊपर दो साल लगते हैं, वो स्कूल बनता है और उसके ऊपर पचास लाख खर्चा आता है और वो बनता भी दो साल बाद है, ठीक है।
हम्म। हम्म, ठीक। हम्म।
अगर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में वो पाँच लाख में तीन महीने में बन जाता है तो वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप तो ज़्यादा मुनासिब तरीक़ाकार है कि फौरी रिलीफ मिल रहा है उस बच्चे को जिसकी तालीम मुतासर है।
हम्म, सही। मुनासिब तरीक़ेकार और और अमजद साहब इसमें ये एक चीज़ है कि अगर वो जो एनजीओ सेक्टर है या जो समाजी इदारे हैं उनके पास चेक एंड बैलेंस बड़ा अच्छा होता है।
जी, नो डाउट, नो डाउट। अभी भी आप देखें, अभी जो हम आ, काम कर रहे हैं, अभी भी सिंध गवर्नमेंट यानी हमारा RSU department, Sindh government education department, even अपना हमारे यूनिसेफ, हमारा यानी यूएन के इदारे, हम मिल के काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम हम आ, सर आ, कोई मोर देन 65 स्कूलों को रिहेबिलिटेट किया है, 65 ये स्कूलों सिंध में आ, उनको रिहेबिलिटेट किया है।
ठीक। सिंध में, ये सिंध में? ठीक। अच्छा सर, आ, आप आप कहाँ कहाँ काम कर रहे हैं?
और इस, मैं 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 आपको बताता हूँ सर, हम बेसिकली पांच अजला को फोकस किया हुआ है, जिसमें आपका जैकबाबाद, कंबर शहदादकोट, लाड़काना, खैरपुर मीरस और दादू शामिल है।
हाँ। हम्म।
और हमने उनको रिहेबिलिटेट किया है उन स्कूलों को जो बैठने के काबिल नहीं थे। अब वहाँ पे उनको उनकी रिपेयर मेंटेनेंस हो गई है, वो सेफ़ हो गए हैं, उनके वाशरूम फंक्शनल हो गए हैं, वाटर सप्लाई पानी पानी की रसाई वहाँ हो गई है बच्चों के, और बच्चों के लिए तालीमी मवाद हमने दे दिया है, खेलने का सामान दे दिया है।
हम्म। हम्म।
तो अब वहाँ जो इनरोलमेंट थी वो आलमोस्ट डबल हो गई है।
ठीक।
जिन स्कूलों में यूनिसेफ और एसपीओ ने मिलके काम किया या दीगर एसपीओ के अलावा भी यूनिसेफ के पार्टनर्स हैं जिन्होंने जहाँ जहाँ काम किया।
हम्म। ठीक। हम्म।
सेम इसी तरह हमने कुछ जो फुली डैमेज स्कूल थे उनको दोबारा उनको दो कमरों का स्कूल बना के दिया है, लो कास्ट स्ट्रक्चर बना के दिया।
ठीक।
तो वो भी
अच्छा, ये सारा जो इसमें एक्सपेंसेस है वो आप खुद कर रहे हैं सारा या उसमें गवर्नमेंट कर रही है कुछ?
वो हम कर रहे हैं। नहीं नहीं नहीं, वो SPO with the support of UNICEF कर रहा है।
अच्छा, ठीक।
अलबत्ता उसमें सिंध गवर्नमेंट का ये रोल है कि हम एनओसी लेते हैं, ज़ाहिर है हम गवर्नमेंट की बिल्डिंग को मैं को उसको रिपेयर कर रहे हैं या बना रहे हैं तो सिंध गवर्नमेंट हमें अलाउ करती है, उससे एनओसी लेते हैं।
हम्म। ज़ाहिर है सिंध सिंध गवर्नमेंट के अलावा नहीं कर सकते। हम्म।
सिंध गवर्नमेंट हमें आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करती है कि किस स्कूल में को आप रिहेबिलिटेट करें, किसको ना करें।
हम्म।
सिंध गवर्नमेंट हमारे हमें जब हम उन टीचर्स की ट्रेनिंग कराते हैं तो उन टीचर्स को हम हमें रेफ़र करती है, आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करती है।
ठीक।
और वहाँ यानी ये basically Sindh government, SPO, UNICEF ये मिल के कोशिश कर रहे हैं। और हम सैलाब के दौरान कोई तीस हज़ार बच्चों को टेम्प्रेरी लर्निंग सेंटर में पढ़ाते रहे हैं। तो तो ये एक बड़ा फिगर है जो आरएसयू की आपको पोर्टल पे भी मिल जाएगा, जो एसपीओ ने कंट्रीब्यूट किया है ख़ास तौर पे।
अच्छा, ठीक है।
जो आपके सवाल का जो अगला हिस्सा है, अगर मैं उसको देखूं।
आ, जब सैलाब हुआ आ, आपको पता है कि हमारा जो लिटरेसी रेट है सिंध का, वो मर्दों का तो सेवेंटी परसेंट के आसपास फिगर्स बताते हैं सिंध गवर्नमेंट के, जबकि हमारी बच्चियां जो हमारी गर्ल्स हैं उनका तो फोर्टी प्लस बामुश्किल से है।
हम्म। ठीक। हम्म। ठीक।
तो वो एक जो जेंडर गैप है लड़कों और लड़कियों की तालीम में, वो एक ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
हम्म।
लेकिन उसके अंदर जो ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है वो इस सैलाब ने किया है कि जब लोगों के घर गिर गए, उनका माली नुकसान हो गया, स्कूल मुतासर हो गए, तो उन्होंने कम उम्र बच्चियों की शादी करना शुरू कर दी ताकि अपने सर से ज़िम्मेदारी उतार लें, तो जिसकी वजह से बच्चियों की तालीम और ज़्यादा मुतासर हुई।
हम्म। हम्म। ठीक।
तो मेरा तालीम रुक गई।
ज़ाहिर शादी होगी उसकी तालीम रुक गई। ठीक।
तो हम मेरा जो ज़ाती तौर पे मौक़िफ़ है या ख़्याल है कि हमें अपनी बच्चियों की तालीम पर तवज्जो देने की ज़रूरत है, फोकस करने की ज़रूरत है।
ज़्यादा फोकस करना चाहिए।
उससे ये होगा जो कम उम्र की शादियाँ अगरचे ये इलीगल हैं सिंध के अंदर, लेकिन उनकी रोकथाम की जा सकती है एजुकेशन को प्रमोट करके।
हम्म। ठीक है, ब्रेक ले लेते हैं। नाज़रीन, ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी आहे, वठूं था short commercial break. Welcome back नाज़रीन, प्रोग्राम मंज़र पस मंज़र में ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया त हीअ जेका तालीमी निज़ाम आहे उहो कीअं बहितर थी सघे थो, छो जो ॿ हज़ार ॿावीह में जेका ॿोॾ आई उन खां पोइ असांजो जेको सिंध जो ख़ासि तौर ते तालीमी निज़ाम सॼे मुल्क में वध खां वध मुतासिर थियो। ब्रेक खां पहिरीं अमजद साहिब ऐं ऐं उज़मा बि इहो ॿुधायो त भई चालीह हज़ार स्कूल जेके मुतासिर थिया आहिनि ऐं जेका ब्रेक खां पहिरीं जेका ॻाल्हि अमजद साहिब कई पई त हीअ जेके ॿोॾ आई, ॿोॾ में जेके लॾ पलाण थी, माण्हू ॾाढा परेशान थिया, नतीजे में उन्हनि जी जेका ख़ासि तौर ते और नियाणियुनि जी जेका तालीम आहे उहा तमामु घणी मुतासिर थी। नियाणियुनि जी तालीम मुतासिर थी, उन जी वजह हिकिड़ी इहा बि हुई त माण्हू परेशान हुआ, उन्हनि नंढी उमिरि में ई पंहिंजे नियाणियुनि जी शादी करे उन्हनि खे परणाइण जी कोशिशि कई पई त जीअं उन्हनि जे जेको आहे बार बि घटि थी वञे ऐं उहा जेका नियाणी आहे कंहिं ॿिए घर में हली वञे। नतीजे में उहा जेका नियाणी सतें अठें क्लास में या कंहिं नंढे क्लास में पढ़ंद पढ़ंदड़ हुई, उनजी तालीम उतां ख़तमु थी वई। इहो वॾो कारण हो। उज़मा, जो बात ब्रेक से पहले अमजद साहब ने कही, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि डोनर एजेंसीज मौजूद हैं, ज़ाहिर है काम कर रही हैं, और ये एक अच्छा साइन है क्योंकि हम लोग इतना पीछे हो गए हैं मुआशी तौर पर कि हम अपनी सारी चीज़ें इस तरह से नहीं डेवलप कर सकते। इस वक्त सिंध गवर्नमेंट का क्या रोल देख रही है इन सारी सिचुएशन में आप?
जी बिल्कुल। अ, असल में ऐसा नहीं है कि जो डोनर एजेंसीज़ हैं या एनजीओज़ वगैरह हैं वो प्रॉपर चेक एंड बैलेंस है उनके पास, तो सिंध गवर्नमेंट के पास प्रॉपर चेक एंड बैलेंस नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
देखें अ, उनका एक टास्क होता है, अ, अ, एक वे होता है, एक डायरेक्शन होती है।
ठीक।
अब सिंध गवर्नमेंट को जो है ना वो चारों एस्पेक्ट्स को देखना होता है, ठीक है। तालीमी निज़ाम के अलावा उस उनको जो है ना दूसरे पब्लिक पार्ट प्राइवेट पार्टनरशिप उसको लेकर चलना होता है, डिफरेंट एनजीओज़ और डिफरेंट जो इदारे हैं उनको जो है ना अपने साथ लेकर, यानी हर तरीके से तालीम की बेहतरी के लिए उसको काम करना पड़ता है।
हम्म। उनको लेकर चलना।
तो जब वो चारों एस्पेक्ट्स को देखकर चलते हैं तो चेक एंड बैलेंस में थोड़ी बहुत जो है एलियंसी आ जाती होती है।
हम्म। ठीक है, वो एक अलग बात हो गई।
ठीक है जी।
हम इससे हम आ, आ, इसका हम ये करें कि इस वक्त ज़रूरत किस चीज़ की है हमें?
ज़रूरत देखें, सिंध गवर्नमेंट ने अभी एज़ कम्पेयर टू अगर हम दूसरे प्रोविंसेस के साथ उनका लिटरेसी रेशो अगर हम देखें तो 2022 में उससे पहले जो है लिटरेसी रेशो जो है बहुत कम था।
हम्म। हम्म। कम था, ठीक।
अब जो है अब देखें कि सैलाब के बाद भी सूरत हाल इतनी ख़राब होने के बावजूद भी इतना काम हुआ है कि उसमें जो है अब सेकंड नंबर पर पूरे पाकिस्तान में सिंध को काउंट किया जाता है।
हम्म। ठीक।
अब जैसे अमजद साहब ने कहा कि फोर्टीज़ में जो है उनका वुमेन का लिटरेसी जी फोर्टी परसेंट, तो यानी फोर्टी नाइन पॉइंट सेवन के करीब जो है वो वुमेन का लिटरेसी रेशो है।
हम्म फोर्टीन परसेंट फोर्टी परसेंट।
और जबकि अगर देखा जाए तो मर्दों का लिटरेसी रेशो वही सेवेंटीज़ यानी सेवेंटी टू के करीब है।
हम्म। हम्म ठीक।
ठीक है, तो जी वाकई ही ये बात सही है कि अभी इंटीरियर साइड पे आ, कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जहाँ पर अभी डेवलपमेंट का काम बाकी है। वहाँ पर जैसे प्राइमरी स्कूल्स हैं तो उनको जो है वहाँ पर बच्चियों की तालीम जो है वो प्राइमरी तक महदूद रह जाती है, क्योंकि वहाँ की जो पेरेंट्स हैं वो बिल्कुल नहीं चाहते कि अपनी बच्चियों को जो है वो शहर के स्कूल्स में भेजा जाए।
हम्म। ठीक। हम्म।
तो अभी सिंध का ये सिंध गवर्नमेंट का मैं ये किरदार यहाँ पर बयान करना चाहूँगी कि जैसे अभी सरदार शाह साहब या मिनिस्टर साहब ने अभी अनाउंस किया है कि भी अपग्रेडेशन होगी, जितने भी प्राइमरी स्कूल्स हैं वो अपग्रेड होकर जो है एलिमेंट्री या फिर हाई हाई सेकेंडरी स्कूल्स तक जो है वो ये जाएंगे, ताकि जितने भी हमारी जो इंटीरियर साइड की बच्चियां हैं वो स्पेशली ट्रांसपोर्टेशन या ट्रैवलिंग वगैरह के ये जो चीज़ें हैं इनसे बच जाएं।
ठीक। हम्म। हम्म। हाँ, एक्सपेंसेस से बच जाएंगी।
जी, एक्सपेंसेस से बच जाएं।
हम्म।
एक्सपेंसेस तो एक अलग बात है, लेकिन जो पेरेंट्स जो हैं वो विलिंग ही नहीं होते उनको एक अपने गांव से शहर में भेजने के लिए, तो ये इस तरह की भी फैसिलिटीज़ जो है वो उनको मिल सकेंगी।
दूसरे का ठीक। हम्म।
तो इसके बाद मैं समझती हूँ कि जब ये स्कूल्स अपग्रेड होंगे तो काफ़ी बेहतरी आएगी तालीम के निज़ाम में। और बाकी
अच्छा, ये बताइएगा कि हम बात कर रहे थे फिगर के हवाले से, तो इस वक्त अगर हम बात करें कि एक थारोली, ज़रूरी नहीं हम डीप में नहीं जाते, कितने परसेंट जो है सिंध गवर्नमेंट ने रिहेबिलिटेशन का काम जो है मुकम्मल कर लिया है स्कूलों के हवाले से?
देखें, इसमें मैं कहूँगी कि उन्होंने 60 परसेंट जो है रिहेबिलिटेशन का काम वो कंप्लीट कर चुके हैं, और जो अभी कुछ है डेवलपिंग प्रोसेस में है, तो आहिस्ता आहिस्ता इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा।
हम्म। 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 हम्म।
Because अभी जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस वगैरह में जो है सिंध गवर्नमेंट ने वो भी काफ़ी काम किया है, जैसे टीचर्स हायर किए, P S Ts, G S Ts.
हम्म। सही।
तो अब डेफिनेटली जहाँ पर टीचिंग फैकल्टी जब इतनी हायर की गई है तो डेफिनेटली उस हिसाब से उनको वो स्कूल्स भी प्रोवाइड करने होंगे और इन स्कूल्स जब प्रोवाइड होंगे, जब टीचिंग फैकल्टी जब वहाँ पर उन्होंने वहाँ पर रखी है तो इनरोलमेंट भी बढ़ेगी और मैं समझती हूँ कि स्कूल की तालीम, ये सिंध की तालीम में फिर काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आएगी।
हम्म। हम्म। ठीक है, उम्मीद तो यही है कि बेहतरी है। हम जैसा हम एक मेरे ख्याल में हमने एक सैलाब के दौरान आपसे एक प्रोग्राम में गुफ्तगू की थी, तो उसमें हम डिस्कस कर रहे थे कि वो जो साइकोलॉजिकल असर जो होता है उस एरिया का जहाँ फ्लड आ जाए, जहाँ डिज़ास्टर आ जाए, पेरेंट्स और बच्चों के ऊपर होता है। तो इस वक्त जो बच्चे हैं जिसको हम लोग जो मुख्तलिफ सेंटर्स में पढ़ रहे हैं, मुख्तलिफ स्कूल में हैं, भले उनके जो बिल्डिंग्स हैं नहीं हैं या टेंट्स में पढ़ रहे हैं या किसी एनजीओ की के किसी स्कूल में पढ़ रहे हैं, उनके जो जिस जो इन्होंने उज़मा ने भी कहा कि भाई फैकल्टी जो है वो तरबियत याफ्ता होनी चाहिए। असातिज़ा की जो तरबियत है वो कितनी अहमियत अहमियत रखती है और उसको किस तरह से होना चाहिए?
फ़हीम साहब, आपने बहुत अहम मसले की तरफ जो है ना तवज्जो दिलाई है। ये इंतहाई अहम मसला है कि हमारे बच्चे जो स्कूल आते हैं वो ख़ुद को सेफ़ फ़ील करें, उनको प्रोटेक्शन के तमाम मेजर्स स्कूल के अंदर लिए जाने चाहिए कि वो आप महफूज ख़ुद को फ़ील करें।
हम्म।
दूसरी जो अहम बात है वो अगर फ़र्ज़ किया उसके घर मुतासर हुआ है, वो बच्चा ट्रामे में है, वो एक समाजी और नफ्सियाती दबाव का शिकार है बच्चा, तो वो कैसे पढ़ेगा?
हम्म। ठीक।
तो उस दबाव से निकालने के लिए हमारे टीचर्स की ऐसी ट्रेनिंग होनी चाहिए कि वो बच्चे को आ, कोई ऐसी एक्टिविटीज़ में इंगेज करे कि ताकि वो उस ट्रामे से निकल कर एक बेहतर शहरी के तौर पे, बेहतर एक स्टूडेंट के लर्नर के तौर पे उस स्कूल के अंदर रहे।
हम्म। ट्रॉमा से निकलना। हम्म।
तो मेरे ख्याल में इसमें जो ज़्यादातर चीज़ अहम है वो हमारे टीचर्स की ट्रेनिंग बहुत अहम है। इस पर यूनिसेफ और एसपीओ बहुत काम कर रहा है।
हम्म।
ख़ास तौर पे हम हाइजीन के ऊपर सेशन ले रहे हैं, प्रोटेक्शन के ऊपर सेशन ले रहे हैं, ताकि और ना सिर्फ हम बच्चों के सेशंस ले रहे हैं, हम टीचर्स के ट्रेनिंग कर रहे हैं, स्कूल काउंसिल्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं, जो स्कूल मैनेजमेंट कमेटी बनी होती है उनकी ट्रेनिंग्स कर रहे हैं और हेड टीचर्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं, ताकि जितना ट्रेंड स्टाफ होगा वो हमारे बच्चों की उतने ज़्यादा बेहतर केयर कर पाएगा।
हम्म। हम्म। टीचर्स। हम्म। हम्म। बेहतर कर, ठीक।
तो ये नफ्सियाती जो मसाइल होते हैं ये यकीनी तौर पे ये हम सब जो मुआशी बहरान और दीगर मसाइल का सैलाब के के दिनों में जिसके घर की छत नहीं है, बाहर बैठा है और वो जब स्कूल में आता है तो उस ज़ाहिर है वो बच्चा उसकी डाइट भी मुतासर है, उसे प्रॉपर फूड भी नहीं मिल रहा, तो वो वो जब स्कूल में आता है तो उसको कम अज़ कम वहाँ पे कुछ ऐसा इन्वायरमेंट मिले कि वो उस दबाव से निकल आए, वो वो खेल कूद में पढ़े, तो ये एक बहुत ज़रूरी है।
हम्म। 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 ठीक।
लेकिन बदकिस्मती से हमारा जो तालीमी निज़ाम है।
उसमें बहुत इस्लाहात की स्टिल ज़रूरत है कि लोग किताब कल्चर से निकल रहे हैं, एग्ज़ाम कल्चर से निकल रहे हैं, लेकिन हम स्टिल एग्ज़ाम्स में जा रहे हैं।
हम्म। ज़रूरत है।
अगर रात में खबर पढ़ रहा था, हमारे हमसाया मुल्क में उन्होंने अनाउंस किया कि हम हर छः महीने बाद एग्ज़ाम लिया करेंगे, कि हर छः महीने बाद।
हम्म। एग्ज़ाम लेंगे, ठीक है।
तो और हम ताकि वो बच्चों के ऊपर प्रेशर ना आए पूरी बुक का, वो हाफ बुक का एग्ज़ाम दें छः महीने में हाफ बुक का, बाकी छः महीने में।
हम्म।
इसी तरह बाकी जो फिनलैंड को देखें, फिनलैंड में बुक्स का तसव्वुर ही नहीं है, ठीक है।
ठीक।
तो हमें भी कम अज़ कम अपने बच्चों को नफ्सियाती दबाव से निकालने के लिए कुछ इस तरह के इकदाम करने की ज़रूरत है ताकि हमारा बच्चे न सिर्फ मयारी तालीम हासिल करें बल्कि वो इस नफ्सियाती दबाव का शिकार ना हो और प्रोटेक्शन के रिलेटेड इश्यूज़ का शिकार ना हो।
हम्म। हम्म। शिकार। अच्छा उज़्मा आप बताएं कि किस जिस तरह से आपने अपनी गुफ्तगू में बताया कि भाई जो फैकल्टी है उस, उसकी बड़ी अहमियत होती है। अमजद साहब यही कह रहे हैं कि भाई जो फैकल्टी है वो अगर वेल एक्सपर्ट है अपने काम में, ख़ास तौर पर ये तो पढ़ाई में तो ठीक है, टीचर है उसको पढ़ाना आना चाहिए, लेकिन जो दीगर चीज़ें हैं, अगर कोई सैलाब मुतासर बच्चा है या वो उस एरिया का स्कूल है तो उसकी अलग से ही ट्रेनिंग होनी चाहिए। ये सिस्टम सिंध गवर्नमेंट के पास किस तरह से चलता है?
जी देखिए, सिंध गवर्नमेंट जो है वो वैसे भी टीचर्स ट्रेनिंग पर तो बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और टीचर्स ट्रेनिंग जो है वो जस्ट ये रिलाई नहीं करती कि जस्ट वो सिंध गवर्नमेंट ने ही देनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सिंध गवर्नमेंट ने जो टीचर्स ट्रेनिंग जो टीचर्स तक I mean के टीचर्स को ट्रेन करना होता है तो वो एक डिफरेंट स्टेक होल्डर्स की मदद से वो टीचर्स को ट्रेन किया जाता है।
हम्म।
लाइक हमारे पास जैसे अमजद साहब ने बताया कि एन जी ओज़ या यूनिसेफ और इसके अलावा आप ये ले लें और जैसे इदारा तालीम आगाही है और इन इनके एस पी ओ है या फिर सैफ के ले लें आप, तो ये जो है ये हमारे जो पब्लिक पार्टनर पार्टनर पब्लिक पार्टनरशिप के हिसाब से ये जो है ना टीचर्स को इस तरीके से ट्रेन करते हैं।
हम्म। वर्ल्ड बैंक है, हाँ, ठीक। हम्म। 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 पार्टनर हैं, ठीक है। हम्म।
तो उसमें जो है टीचर्स को सब्जेक्टिव ट्रेनिंग्स के साथ साथ जो है उनको डिफरेंट साइको सोशल इमोशनल इस तरह की भी ट्रेनिंग्स दी जाती हैं ताकि वो बच्चों की जो साइकोलॉजी को समझ सकें।
हम्म। ठीक। हम्म। हम्म।
और जब बच्चा, जैसे इन्होंने बताया कि इस तरह के स्ट्रेस वाले वो इन्वायरमेंट से आता है तो उसको स्कूल में जो है इस तरह का इन्वायरमेंट मिले कि वो कंफर्टेबल फील करे, उसकी हेल्थ पर काम हो, उसकी जो है डाइट के लिए वो काम हो।
हम्म। हम्म।
देखिए ये डाइट हेल्थ ये तो डेफिनेटली वो सिंध गवर्नमेंट को ही प्रोवाइड करनी होती है, ना कि एक टीचर को।
ठीक।
बट ये कि टीचर्स जो है वो बच्चे को किस तरीके से कंफर्ट करती हैं स्कूल में, स्कूल के माहौल को किस तरीके से वो घर के माहौल की तरह प्रोवाइड करती है।
हम्म।
बट इसमें मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगी कि पेरेंट्स का जो है इसमें बहुत ज़्यादा किरदार होता है।
हम्म। बहुत बड़ा रोल है, बिल्कुल।
देखिए खाली उस्ताद, खाली एन जी ओज़, खाली जो सिंध गवर्नमेंट है, सिर्फ यही एक जो है बच्चे को जो है इतना मोटिवेट करके नहीं, बच्चे ने जो है सबसे पहले उसको जो है उसका उसको तालीम मिलती है अपने घर से।
सही। घर से।
तो जब तक पेरेंट इतने कमिटेड नहीं होंगे, पेरेंट अपने बच्चों को वो सोशल स्किल्स और इतना सोशलाइज नहीं करेंगे और बच्चे को कंफर्ट करके बिफोर गोइंग the schools वो पहले बच्चे को जो है वो इस तरह की वीडियोस दिखाएं, ठीक है, अगर इस तरह की चीज़ें अवेलेबल नहीं है इंटीरियर साइड पर तो बच्चे को इतना कंफर्ट करें कि वो जब स्कूल में जाए, उसका स्कूल का पहला दिन हो, तो उसे लगे कि हाँ मैं किसी ऐसी अच्छी जगह पर जाता जा रहा हूँ, कुछ सीखने के लिए जा रहा हूँ, ना कि प्रेशराइज होने के लिए जा रहा हूँ।
हम्म। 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 ठीक। अच्छा, यही बात मैं आपसे पूछूंगा अमजद साहब के कम्युनिटी का क्या किरदार है? ख़ास तौर पे हम अगर देखें जिस तरह से हम बात करें, बच्चा तो स्ट्रेस में है, ठीक है, कम्युनिटी भी स्ट्रेस में है। इस वक्त जब उनको सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं इदारों की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से, तो इस वक्त कम्युनिटी का क्या किरदार है?
सर, कम्युनिटी का किरदार मैंने तो पॉजिटिव देखा है और उसकी वजह यह है कि जब कम्युनिटी को एहसास हो जाता है कि ये जो काम हो रहा है ये हमारे भलाई के लिए हो रहा है, मेरे बच्चे की भलाई के लिए हो रहा है, मेरे गांव की भलाई के लिए हो रही है, कम्युनिटी आपके साथ खड़ी हो जाती है।
हम्म। ठीक। हम्म। ठीक।
कम्युनिटी जितना भी मनफी सोच का बंदा हो वो सपोर्ट करता है सोशल काज को। लेकिन जब उनको ये शक गुजरे कि काम करने वाला बंदा ठीक नहीं है, ये शायद कोई माली करप्शन करे या शायद कोई इखलाकी करप्शन करे, तो फिर कम्युनिटी उसके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करती है।
हम्म। हम्म। प्रॉब्लम क्रिएट।
लेकिन जो पॉजिटिव लोग होते हैं, पॉजिटिव सोच के साथ काम को आगे बढ़ाते हैं, कम्युनिटी उनके साथ होती है।
हम्म।
इवन हम घोटकी जैसे पसमानदा एरिया में जहाँ लोग नहीं जाते, हम वहाँ पे भी काम कर रहे हैं, एजुकेशन पे काम कर रहे हैं।
हम्म।
और ख़ास तौर पे मैं अप्रिशिएट करता हूँ सिंध एजुकेशन फाउंडेशन को, जो एक सेमी सेमी गवर्नमेंट इदारा है, उन्होंने ऑडियो विजुअल रूम्स बनाए हुए हैं, इंटीरियर सिंध में बनाए हुए हैं।
हम्म। उनका भी बड़ा एक किरदार है। हम्म।
लोगों को वो ऑनलाइन एजुकेशन और वीडियोस के ज़रिए समझा रहे हैं, टेबलेट के ज़रिए समझा रहे हैं। तो ये काजी कबीर साहब का एक बहुत बड़ी एफर्ट है जो यकीनन क्रेडिट सिंध गवर्नमेंट को जाता है।
हम्म। हम्म।
और इसी तरह यूनिसेफ को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने एक बड़े पैमाने पे एक इन्वेस्टमेंट किया है और बहुत सैकड़ों स्कूलों को रिहेबिलिटेट कर रहे हैं और बच्चों की क्वालिटी एजुकेशन को बेहतर करने के लिए गवर्नमेंट को भी सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
यानी वो उनकी सपोर्ट तीन सतह पे हो रही है। वो पॉलिसी साजी को भी देख रहे हैं कि वहाँ क्या चीज़ें इम्प्रूव हो सकती हैं, वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी देख सकते देख रहे हैं कि इम्प्लीमेंटेशन गैप्स कैसे फुलफिल किए जा सकते हैं।
ठीक। हम्म। के ठीक।
वो हम जैसे लोगों को यानी समाजी लोगों को भी इंगेज कर रहे हैं कि हम उनसे फ़ायदा उठा के जो कम्युनिटी एंगेजमेंट का काम है उनसे लिया जा सके और जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से जो वक्त और रिसोर्स बचाए जा सकते हैं वो भी बचाए जा सके।
हम्म। ठीक, मतलब बहुत अच्छा किरदार जो अदा कर रहे हैं ये सारे इदारे मिलकर तालीम के लिए। लेकिन आखिर में मैं ये कहूँगा कि आप कोई ऐसा मैसेज ख़ास तौर पे वो कम्युनिटी जिसके लिए हम ये आज प्रोग्राम कर रहे हैं, वो कम्युनिटी जिसको जिसको जिसके लिए हम सब लोग फ़िक्रमंद हैं कि वो एरिया जहाँ पर सैलाब आया, दो सालों से बच्चों की तालीम मुतासर है, उनको क्या करना चाहिए, उनको किस तरह से बच्चों को जो है स्कूलों में भेजना चाहिए ताकि जो आउट ऑफ स्कूल जो रेशियो है वो हम कर कम कर सकें।
जी, टू मिलियन तकरीबन आउट ऑफ स्कूल रेशो है, लेकिन उसके लिए भी जो है जैसे नॉन फॉर्मल एजुकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा काम कर रही है। इनको बच्चों को जो है इनरोल किया गया डिफरेंट एन जी ओज़ के थ्रू जो सेंटर्स बनाए गए specially out of school children के लिए, वहाँ पर जो है directorate of non formal education उसकी अंडर एडमिनिस्ट्रेशन ये इदारे काम कर रहे हैं, तो उनको जो है ये बहुत ज़बरदस्त किस्म के बाकायदा इनका स्ट्रक्चर्ड करिकुलम इनका प्लान है, तो वो उनको प्रोवाइड किया गया बच्चों को, स्पेशली फ्री टेक्स्ट बुक दी गई। पहले तो ये था कि नॉन फॉर्मल एजुकेशन में specially out of school children के लिए कोई ऐसा करिकुलम या टेक्स्ट बुक वगैरह डिज़ाइन नहीं की गई थी, लेकिन अब जब ये सूरत हाल के बाद इस पर बहुत ज़्यादा काम हुआ है ताकि बच्चों को जो बच्चे स्पेशली जो मुतासर हुए हैं सैलाब में या कोविड नाइन्टीन में, कि जो बच्चे अपने प्राइमरी के एजुकेशन को कंप्लीट नहीं कर पाए हैं प्रॉपर तरीके से और वो एज में ज़्यादा हो गए हैं, तो उनके लिए फिर ये नॉन फॉर्मल एजुकेशन के packages A B C D ये इस तरह के प्लान किए गए। इवन के वोकेशनल एजुकेशन और वोकेशनल और ट्रेनिंग्स वगैरह के सेंटर्स भी बच्चों के लिए, ताकि वो आइंदा के लिए अपने फ्यूचर को बाकायदा वो प्रॉपर तरीके से सेट कर पाएँ।
हम्म
उसमें बहुत सारे इदारों ने जो है उनकी मदद की है। अभी भी स्टिल रिसेंट ये है कि नॉन फॉर्मल एजुकेशन को बाकायदा कंपलसरी करार दिया गया, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो बच्चे इस वक्त स्कूल से बाहर हैं, उनको इस वापस इनरोल करवाने के लिए।
हम्म। ठीक, बहुत शुक्रिया उज़मा साहब आपका, अमजद साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन तव्हां ॻाल्हि ॿोल ॿुधी, ज़ाहिर आहे जेका तालीम जी सूरत हाल आहे नो डाउट वॾी ख़राब आहे, पर उन हूंदे बि सिंध गवर्नमेंट खे इहो क्रेडिट वञे थो त सिंध गवर्नमेंट पंहिंजे पार्टनर जेके एजेंसीज़ आहिनि, पार्टनर जेके इदारा आहिनि, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जे तहत मुख़्तलिफ़ इदारनि खे, मुख़्तलिफ़ एन जी ओज़ खे जोड़े करे गॾिजी सिंध जी तालीम ते जेको कमु करे रही आहे। ऐं इन में असां इहो मैसेज ॾींदासीं ख़ासि तौर ते कम्यूनिटी खे, ख़ासि तौर ते उन्हनि माण्हुनि खे जेके सैलाब ज़दगान आहिनि या सैलाब ज़दा इलाक़नि में रहनि था, उन्हनि खे पंहिंजे ॿारनि जी तालीम ते मुकमल तवजो ॾियणु घुरिजे। हीउ जेके इदारनि पारां, हीउ जेके सिंध गवर्नमेंट पारां स्कूल खोलिया विया आहिनि, पोइ भले टेंट सिटी हुजे, पोइ भले कंहिं कंहिं ॿी कंहिं इमारत में वेही करे हू ॿारनि खे पढ़ाइनि था, पंहिंजे ॿारनि खे ऐं ख़ासि तौर ते नियाणियुनि खे स्कूलनि में मोकिलियो त जीअं हू पंहिंजी तालीम पूरी करे सघनि ऐं उन्हनि जो आइंदो, उन्हनि जो जेको मुस्तक़बिल आहे उहो रोशन थी सघे। पंहिंजे मेज़बान Faheem Babar खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।